टूथपेस्ट से प्रेग्नेंसी टेस्ट कैसे करते हैं काफी समय से घरों में प्रेग्नेंसी टेस्ट करने के लिए टूथपेस्ट का उप्योग किया जाता है घर पर प्रेग्नेंसी कीट के बिना प्रेग्नेंसी जाज करने के लिए आपको केवल सफेट टूथपेस्ट का ही यूज करना चाइए क्योंकि अभी मार्केट में काफी रंग फिरंगे तूथ पेस्ट आनू लगे हैं लेकिन आप सिरिफ तूथ पेस्ट यूज कीज़ें क्योंकि जो रंग फिरंग और जब फ़र्श टाइम आप पेसाब करने जाते हैं उस समय आप अपना एक या दो ढखकन पेसाब ले लिजिए इसके बाद उसमें उस कटोरी में उस पेसाब को डालिए और उसमें दो चम्मच सफेद टूथ पेस्ट डालिए और दोनों को पेसाब को और टूथ पेस्ट को एक साथ मिला दीजे मिलाने के कुछ देर के बाद आप उसे ध्यान से देखिए अगर पेसाब मिलाने पर टूथ पेस्ट का रंग नीला हो जाता है और वो जागदार हो जाता है तो समझ दिजिए आपका pregnancy test positive है और आप pregnant हैं लेकिन अगर toothpaste आपके पेसाब से मिलाने के बाद भी अगर कुछ नहीं हो रहा है सेम वैसा ही है जैसा था तो आपका pregnancy test negative है यहाँ पर आप एक ब्याद का ध्यान दिजिएगा यह toothpaste जो pregnancy test है इसे आसानी से किया जा सकता है लेकिन इसमें कुछ खामिया भी होती है जैसे कि इस बारे में कोई असपष्ट आंकडा नहीं है मतलब कि toothpaste में कितना पेसाब मिलाया जाना चाहिए और toothpaste के साथ जो मिलाने के बाद पेसाब और toothpaste को जब मिलाते हैं तो उसको मिलाने के बाद उसमें उसका रंग चेंज होने के लिए कितना समय लगता है कितना टाइम लगता है इसका कोई सही गड़ना अभी तक अवेलेबल नहीं है तो किसी महिला के लिए यह ज़ादो समय लग सकता है किसी महिलाओं में कम लगता है तो इसलिए ये जो है इसमें कितना आपको बेट करना पड़ेगा कितना नहीं इसका perfect जानकारी अभी तक available नहीं है तो आप इसमें ध्यान देजेगा कि कितना समय लगता है toothpaste का color बदलने में हो सकता है थोड़े समय में भी change हो सकता है या 10-15 minute भी लग सकता है तो अगर आप चा झार स कर सकता है